कि जो असली मुद्दे हैं, जो बुनियादी मुद्दे हैं, उन पर बात हो नहीं रही है, बल्कि हिंदू और मुसलमान को आमने सामने लाकर खड़ा कर रही है ये सियासत। तो फिर ऐसी सियासत में फायदा किसका है? यहाँ तो अस्सी बीस पर बात आ गई है Sangeet Ragi जी, तो जाहिर सी बात है गणित तो ये कहता है अस्सी वालों को फायदा होगा।
देखिए, मैं शुरू से ये बात कहते आया हूँ कि कांग्रेस ने यही politics किया। कांग्रेस को हमेशा लगता रहा कि अरे 80 प्रतिशत हिंदू तो जातियों में बटा हुआ है। बीस
पर सर अब 2014 से तो बीजेपी सत्ता में है ना, आठ साल हो गए।
उत्तर मेरा सुन लीजिए प्लीज, आप, आप मेरे उत्तर सुन लीजिए। ये बच्चे जो उठा रहे हैं प्रश्न, बहुत अच्छे प्रश्न उठा रहे हैं, लेकिन बच्चों एक चीज ध्यान रखो, इस देश में मुस्लिम समाज ने आज तक, मैं फिर कह रहा हूं गंभीरता से सुनना, यदि प्रॉफेट मोहम्मद पर कार्टून बनता है तो दंगे यहाँ करते हैं, सीरिया में होता है तो दंगे यहाँ करते हैं, टर्की में कुछ होता है, सुन ले यहाँ, सुन लीजिए, सुन लीजिए, नहीं नहीं पहले मुझे बोल लेने, बोल लेने, नहीं नहीं, नहीं मुझे बोल लेने।
कौन सा दंगा हुआ यहाँ पे? एक दंगे का बता दीजिए ना। अरे अरे साहब बताइए ना, एक, एक दंगे का नाम बताइए। नहीं नहीं नहीं, युवाओं को पता चलना चाहिए कौन सा दंगा हुआ, काश्मीर में कौन सा दंगा हुआ बताइए।
सीरिया में, सीरिया में, सीरिया में इस देश का मुसलमान लड़ने जाता है।
नहीं, कौन सा दंगा हुआ आप मुझे बताइए ना, कौन सा दंगा हुआ।
सर एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, आप, आप जवाब दीजिए, आप जवाब दीजिए, एक सेकंड सर, सर ये अपनी बात पूरी कर ले, उसके बाद आप आइएगा, मैं माइक आपके पास लेकर आऊंगी। और मैं यहाँ पर सिर्फ दर्शकों के लिए कहना चाहती हूँ कि इसी देश में केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह की तरफ से ये तक कहा गया था कि साहब हिंदुस्तान का मुसलमान जो है उसकी तुलना आप दुनिया के दूसरे देश के मुसलमानों से नहीं कर सकते, वो आतंकवाद में लिप्त नहीं है। माधव आनंद जी इस पर बेहतर तरीके से रोशनी डालेंगे। अब आप अपनी बात पूरी कर लीजिए।
मैं, मुझे अपनी बात पूरी कर लेने दीजिए, आप चूंकि बीच में आप डिस्टर्ब हैं। आजाद भारत में एक भी आंदोलन मुसलमान ने, मुस्लिम समाज ने अपनी बिजली, अपनी पानी, अपनी सड़क, अपनी शिक्षा के लिए नहीं किया है। वो लड़ते किसके लिए हैं? अजान के लिए लड़ेंगे। वो लड़ेंगे किस लिए? कि हमको छेद वाली टोपी हमको चाहिए। वो लड़ेंगे किसके? इस भारत के अंदर वो अरब की संस्कृति का बीजारोपण करना चाहते हैं और अरब की मानसिकता यहाँ खड़ी करना चाहते हैं। आज से 20 साल पहले यहाँ बुर्का पहन करके लोग लड़कियां कॉलेज में नहीं जाया करती थी, लेकिन इनको जिद है कि हम वो बुर्का और नकाब पहना करके हम अपनी बच्चियों को वहां भेजें। क्यों ऐसा करना चाहते हैं? आप अपने मुस्लिम आइडेंटिटी को नहीं, आप अरब की मुस्लिम आइडेंटिटी को भारत में ये कर करके आप इस्लामीकरण का एक बीजारोपण करना चाहते हैं और उसको कंसोलिडेट करना चाहते हैं। आज हिंदू समाज उसकी प्रतिक्रिया कर रहा है, क्योंकि इस देश ने देखा है कि मुसलमान कंसोलिडेट होकर के पाकिस्तान बनाया है और कल इसकी कोई गारंटी नहीं है कि भारत का मुसलमान जो है, यही मुसलमान जो है आने वाले दिन में पाकिस्तान की आवाज नहीं उठाएगा। इसी देश का मुसलमान शाहीन बाग खड़ा।
आप, आप ये कह रहे हैं कि बंटवारा, एक और बंटवारा हिंदुस्तान का मुसलमान इस देश का कराएगा, आप ये कह रहे हैं?
मैं कह रहा हूं, बहुत गंभीरता से कह रहा हूं, ऐसी आवाजें मुस्लिम कट्टरपंथ से उठ चुकी हैं।
मैं जवाब ले लेती हूँ सर। वो कह रहे हैं कि इस देश का मुसलमान इस देश का एक और बंटवारा कराएगा, ये Sangeet Ragi साहब कह रहे हैं।
देखिए, अभी जो हमारे देश का युवा सामने बैठा है, जब इसने नेताओं के सामने उनकी कलई खोल दी और उसने कहा कि ये सब नेता जो हैं अपने पीछे की कठपुतली से ये, ये कंट्रोल हो रहे हैं और अपने मास्टर से कंट्रोल हो रहे हैं और ये हिंदू मुस्लिम में बटाए रखना चाहते हैं, ये असली मुद्दे पे आना नहीं चाहते।
आप कौन सा बड़ा, कौन सा, कौन सा ऐसा, कौन सा?
आप, आप ये देखिए असल मुद्दे, असल मुद्दे जो महँगाई, बेरोजगारी और ये और ये कहाँ ले गए?
अरे आपकी पार्टी का नाम ही मुस्लिम पार्टी है, आपकी मुसलमान पार्टी आपकी है, मुसलमान पार्टी है आपकी सर।
यानी मुस्लिम हिंदुस्तान के मुसलमान, सर ये, सर मुझे बोलने दीजिए, सर एक एक मिनट बोलने दीजिए। हिंदुस्तान के मुसलमान ने सन सैतालीस में भी टू नेशन थ्योरी को ठुकराया था और मुस्लिम देश जाने से मना करके हिंदुस्तान को अपनाया था अपना देश।
अरे क्या बात करते हैं? तेईस ते, तेईस प्रतिशत मुसलमानों के लिए पैंतीस प्रतिशत ज़मीन दी गई है।
और आज भी सन सैतालीस सन सैतालीस के बाद आज तक मुसलमान अपने देश की खिदमत कर रहा है।
झूठ मत बोलो। इस देश के मुसलमान ने पाकिस्तान के लिए लड़ाई लड़ी, हिंदुस्तान के लिए लड़ाई नहीं लड़ी।
आप आ जाइए इसकी, देखिए नूरा कुश्ती पे, चाहे कांग्रेस हो, एक मिनट मुझे बोलने दीजिए, एक मुझे बोलने दीजिए साहब,
बिल्कुल नहीं। आपकी आपके आपकी आपकी पार्टी आपकी पार्टी के नेता और उनके परिवार ने इस देश के साथ गद्दारी की है।
मैं बता दूँ आपको, आप सुनिए, देखिए इनकी गद्दारी तो सौरभ भारद्वाज जी ने भी बताई अभी।
क्या बात करते हैं आप? क्या बात करते हैं आप? अरे सौरभ भारद्वाज क्या बताएँगे?
दूसरी बात सुनिए, ये चाहे कांग्रेस हो, चाहे आम आदमी पार्टी हो, चाहे ये बीजेपी हो, ये तीनों लोग मुसलमानों के मामले में एक हैं।
हम का, काल नेमियों से हमको नहीं सीखना है। ये सीरिया में लड़ने के लिए लड़ाके भेजते हैं और इस देश का खाते हैं यहाँ का दहेज भी पाकिस्तान का।
इनको, इन्हें इन्हें जब भी मौका मिलता है तुष्टिकरण का तो कांग्रेस कर लेती है, जब इन्हें मौका मिलता है, अभी जहांगीरपुरी में दंगा हुआ, वोटर वो आम आदमी पार्टी के, लेकिन जब वो फंस गए तो बोले ये बांग्लादेशी और रोहिंग्या है।
नहीं, ये बांग्लादेश ये बांग्लादेशियों के लिए लड़ेंगे, ये रोहिंग्या के लिए लड़ेंगे।
नहीं, बांग्लादेश हम हिंदुस्तानियों के लिए लड़ेंगे।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।